नमस्कार सातियो आज हम तीन टोपिक पे बात करेंगे जो लोग आप अगर दुबई में काम करते हैं जी हाँ तो तीन टोपिक आपके पास कौन से हो सकते हैं क्यों जोब से रिलेटेड बात करेंगे अगर आप जोब छोड़ देते हैं आपके पूरी किये बिना नोकरी छोड़ते हैं तो क्या आपको ग्रेजूटी पोनस मिलेगी फैस नमबर आपका हो सकता है आपका क्यूसन है अगर नोटी सवधी पूरी नहीं करते हैं तो आपको क्या आपके खिलाब में दंडात्म कारवाई की जा सकती है यानि आपके उपर क्या कारवाई होगी जिसे आपको भुगतना पड़ेगा अंडर पर्शनेट जी हाँ, तीसरे नमबर पे बात करें, अगर नोटी साओधी पूरी नहीं करते हैं, उसकी जगए आपकी जो बकाया कंपनी में छुटी थी, उसकी अक्स्ति पूर्ती उसमें कर सकते हैं, जी हाँ, इस तिनों से रिलेटेड तिनों क्योषन एपको हो सकते हैं, अब आपके उपर कौन सा क्योषन लागव होता हूँ, तिनों का अंसवर मैं इस वीडियो में देने वाला हूँ, आयोपी वीडियो पूरा देखिए चा लगए तो भैं लाइक सेर करिए, च हाथ में 2015 में मंतरी अस्तरिये एक मेटिंग होती है उसमें कुछ से कानूनों में फिर बदल होते हैं जी हाँ डिग्री संक्या 766 में उसमें ये प्रावदान किया गया है कि अगर आप नोटीस अवदी नोटीस अवदी देखिए दो परकार की होती है लगब कंट्रक्शन लग बीच में आप भई आपने आज नोटीस दे रहे हैं कि मैं जोब छोड़ूँगा तो आपको कंपनी एक मेने काम करवाएगी और एजुकेशन डिपार्टमेंट में कई में तीन मेने कि आपको नोटीस अवदी होती है उसमें तीन मेने तक आपको काम करना होता है आप अगर अगर वो काम नहीं करते हैं नोटी सवधी का जी हां तो फिर आपको क्या करना पड़ेगा भाई जो जितने आपकी नोटी सवधी अभी है के सल भी रहा था मैंने आपको बताया था पिसले वीडियो में कि बंदा ने एक मेने काम नहीं किया तो उसकी तंखाती आठ सो कुछ र आपको मुआवजा भरना पड़ेगा यह आपको धंड के रूप में होता है जी हां अब बात कर लेते हैं नो रोजगार परतिबंद लगेगा नहीं लगेगा यह बात उसी से इसी से रिलेटेड है अगर आप नोटी सवधी पूरा नहीं करते हैं जी हां देकिए आपको नो ना दो मेना तीन मेना जो भी है वो भी अगर आप नहीं बरते हैं एक तो आपने नोटी सवधी कंप्लीट नहीं किया नहीं आपने नोटी सवधी की से इस्तिपा दे रहे हैं दूसरे आपने नोटी सवधी की जो सेली थी वो आपने दंडा आपके फाइन के रूप में आप आप ने दो नुक्षान कर दिये तो फिर आपके उपर रोजगार परतिबंद लगेगा एक साल दो साल जो भी होता है जी हाँ अगर आप अपनी शली के ब्राबर मुआफ़जा भर देते हैं नोटी साथ दीगा तो आपके उपर परतिबंद नहीं लगेगा आपका इस्तिपा सिवकार होगा तुरंत प्रभाव से बीजा कंपनी केंसिल करने के लिए भेज देगी पांस साथ दिन में जैसे पीजा केंसिल होगा पासबूर्ट पकड़ा दिया जाएगा और आप यहां से निकल सकते हैं जी हां नेक्स्ट बात कर लेते हैं साथी ग्रेजूटी बोनस जी की हां अगर आप सिमीत अवधी पे ग्रेजूटी बोनस सिमीत अवधी अग्रिमेंट का मतलब जैसे आप एजूगेस्ट डिपार्टमेंट में हैं तो एक अग्रिमेंट होता है 5 साल आपको जोब करना है 3 साल 8 साथ 10 साल जी हां वो agreement आप पूरा नहीं करोगे तो आपको बोनस नहीं मिलेगा इस बात का ध्यान रखिएगा बोनस ग्रिवजूटी बोनस बिलकुल नहीं मिलेगा बाकी अन्य छेतर में मिल जाता है वेतन की गरना की बात करें चार नंबर पूरी नहीं किया फिर भी आपको इस्तिपा आपने दे दिया लेकिन इसमें यह बताया गया है रोजगार कानून जो 79 है जी हां अनुचे 79 में यह बताया गया है कि एक करमचारी वार्शिक जी हां दिनों के अवकास के बराबर वो अपना शेली वतन वेतन का लेने का हगद लाट को समझिये कि आपने नोटी सवदी कंपलीट नहीं कि आपने अबने पर परतिबंद लेकिंदैंगा लेकिन वह आपकी मिल जाएगा यह बहुत अपका था यह करोगा है उसका वस्त्व और थेट दिए को वो आप अपनी सेरली प्राप्त करने के अधिकार हैं जो भी आपका अगरिमेंट के साब से है तो आई ओप ये तिन्यू क्यूस्टन आपके थे आपको अंस्पर मिल गए होंगे साथ यू वीडियो साल लगे तो लाइक शेयर करिए भाई मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में च चीजान कर की साथ जेहिंगे